Hey guys, my name is vikram pratap singh and welcome to HP Academy. कैसे हैं आप लोग? और, अ, चलिए, अ, स्टार्ट करते हैं criminal procedure code. ठीक है, एक नए क्रैश कोर्स के फॉर्म में ही है। और, अ, HP Academy ने अभी, अ, Telegram का एक ग्रुप, अ, बनाया है आपके जुडिशियल एस्पिरेंट्स के लिए, तो आप प्लीज़ उसको आप डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अ, लिंक उसका, आप चेक करिए, आप उसको ज्वाइन करिए, आपको ज़्यादा अपडेट्स मिलते रहेंगे और, अ, उनमें वीडियोस भी हम, अ, रेगुलरली डालते रहेंगे, तो आप उसको भी देखिए। ठीक है, रही बात, अ, <clears throat> criminal procedure code की, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आज तो केवल ब्रीफिंग होगी कि criminal procedure code है क्या एंड एग्जैक्टली ये वर्क कैसा करता है और क्यों है, किस तरीके से काम करता है। ठीक, और दूसरी चीज़, काफ़ी एक, एक जो बेसिक आइडियोलॉजी है ना इनके पीछे की, कि criminal procedure code क्यों है, ठीक है, इनके पीछे के लेजिस्लेटिव इंटेंट क्या रहे होंगे, ठीक है, या किन पर्पस को सॉल्व करने के लिए इनको लाया गया रहा होगा, तो ये सारी चीजें हम आपसे आज जो है वो आपसे डिस्कस करेंगे। ठीक है, और नेक्स्ट वीडियोस फिर इनके सब्सिक्वेंट वीडियोस आते जाएँगे इसी, इसी सेम सीक्वेंस में। ठीक है, आप उनको फॉलो करते जाइए। चलिए स्टार्ट करते हैं criminal procedure code. ठीक है, तो जैसा कि नाम से ही आपको पता चल रहा है कि तीन वर्ड से जुड़ा हुआ है। क्या पहली चीज क्या कह रहा है? क्रिमिनल। दूसरा क्या है ये? Procedure, and third one is क्या है ये? कोड। तो ये जो आज, आज का जो भी आपका डिस्कशन है वो ये केवल इन्हीं तीनों पे आपसे बेस्ड होगा, इन्हीं को हम आज आपसे एक्सप्लेन करेंगे, तो उनको समझने की कोशिश करिए आप कि पहली चीज इसमें कह रहा है कि क्रिमिनल, और दूसरी चीज कह रहा है एक प्रोसीजर है जो कि इसका नेचर बता रहा है, और तीसरा ये क्या कह रहा है, कोड है। कोड के मतलब एक इसकी आइडेंटिटी दे रहा है। तो तीन चीजों की बात कर रहा है। क्रिमिनल क्या होता है, मेन चीज ये है कि क्रिमिनल क्या होगा, किन चीजों को हम क्रिमिनल मानेंगे। तो पहली चीज इसमें आती है वो है क्राइम। क्रिमिनल किस चीज से बना है? क्राइम। क्राइम की ऐसी टेंडेंसी जिसको कि रिकॉग्नाइज कर लिया गया है, सोसाइटी जिस चीज को कंसीडर करना स्टार्ट कर देती है, उसे हम क्या कहते हैं? क्रिमिनल। ठीक, तो क्राइम क्या है? क्राइम सोसाइटी की कोई भी एक्ट, कोई भी एक्ट या कोई भी ओमिशन जो, जो सोशल एस्पिरेशंस के खिलाफ हो, सोसाइटल जो नीड्स है ना, सोसाइटल रेगुलेशंस है ना, सोसाइटल ट्रेडिशंस जो है ना, उनके खिलाफ हो, वो हो गया क्राइम।
और जो क्राइम है वो पहले तो डिफर करता है ये किस चीज से, ऑफेंस से। जरूरी नहीं है कि जो ऑफेंस है, सॉरी, जो क्राइम है नेसेसरली वो ऑफेंस भी हो, ठीक। तो ऑफेंस क्या है? ऐसे क्राइम जिनको कि इंडियन पिनल कोड या कोई और, कोई अदर लॉ, कोई अदर लॉ कोई भी हो सकता है, कैटल ट्रेसपास एक्ट हो सकता है या कोई भी, जैसे इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी के रिगार्डिंग कोई बिल एक्ट हो सकता है। इन सब में जो भी, जो भी एक्ट को, जो भी ओमिशन को क्या मान लिया गया, रिकॉग्नाइज कर लिया गया किसकी तरह, ऑफेंस की तरह, और वो पनिशेबल होंगे, ठीक है। तो क्राइम यहां एक, एक सिंपल सी बात कर रहा है कि एक क्राइम हुआ, क्राइम की रिकॉग्निशन हुई ऑफेंस के नाम पे, और वो जो फॉल कर रहा है वो कहां होंगे, एक सब्सटैंटिव लॉ में फॉल कर रहे हैं, इंडियन पिनल कोड या कोई और जो कि सब्सटैंटिव लॉ की बात कर रहा है, सब्सटैंटिव लॉ राइट की बात कर रहा है, और अगर ये फॉल कर रहे हैं इनके वायलेशन पे आपको ये क्या दे रहा है, एक प्रोसीजर दे रहा है। तो क्रिमिनल हो गया और उस क्राइम के लिए, उस क्राइम के वायलेशन पे क्या मिल रहा है आपको, एक प्रोसीजर मिल रहा है, ठीक है। अब ये प्रोसीजर तो ठीक है, अब हम आते हैं इसको क्रिमिनल क्यों मानते हैं, ये क्रिमिनल ही क्यों है, सिविल क्यों नहीं हो सकता, ठीक है। देखिए प्रोसीजर हमेशा ना दो तरीके के होते हैं, एक तरह से देखा जाए प्रोसीजर दो तरीके के होते हैं, एक उसमें हम क्वाजी भी बोलते हैं, सेमी जिसको करते हैं, अर्ध बोलते हैं उसको, जैसे सिविल प्रोसीजर कोड और दूसरा criminal procedure code, और एक होता है, एक बीच का आता है, उसे कहते हैं क्वाजी सिविल या क्वाजी क्रिमिनल, ठीक। तो मेन चीज तो यही है कि किसे क्राइम बोला गया है और दूसरे में सिविल की बात करता है, ठीक है। तो अगर इस चीज को हम, इस क्रिमिनल को सिविल से अगर हम डिफर कराएं, क्राइम और सिविल इन दोनों को अगर हम डिफर कराएं, तो हमें एक चीज समझ में आती है क्या, कि सिविल नागरिक बोलते हैं हिंदी में, सिविल का मतलब होता है जहां कोई पर्सनल राइट्स आपके इन्वॉल्व हो, जहां पर्सनल राइट्स इन्वॉल्व होते हैं उनको हम एक तरह से कहते हैं कि ये सिविल है, मतलब ये पर्सोना की बात करता है, पर्सनल राइट की बात करता है, और इनके वायलेशन पे आपको क्या मिलता है, कॉज ऑफ एक्शन मिलता है, उसके बाद आप सूट फाइल करते हैं। लेकिन क्राइम, क्रिमिनल के केसेस में क्या होता है, क्राइम हमेशा जो होता है ऑफेंस अगेंस्ट सोसाइटी होता है, ऑफेंस अगेंस्ट सोसाइटी होता है।
ऑफेंस अगेंस्ट सोसाइटी का मतलब है कि जब कभी भी कोई भी ऑफेंस होगा तो वो स्टेट गवर्नमेंट या जो भी उस टाइम की गवर्नमेंट होगी वो गवर्नमेंट उसके लिए अकाउंटेबल होगी। और ऐसा इसलिए है क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट क्या है, सोल प्रोपराइटर होता है किस चीज का, स्टेट के एडमिनिस्ट्रेशन का। और ये एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट है, अगर किसी ने लॉ तोड़ा है तो वो लॉ जो है वो अगेंस्ट सोसाइटी माना जाता है। इसीलिए हमेशा स्टेट एक पार्टी होती है क्रिमिनल मैटर में, ठीक है। तो क्राइम जो कि अगेंस्ट सोसाइटी होता है, यही सिविल इसलिए माना जाता है कि ये एक पर्सनल रेफरेंस का मैटर होता है, पर्सनल राइट्स इन इसमें इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। अब आगे चलते हैं, देखिए यहीं से हम एक बार एक बाइफर्केशन और करते हैं। सिविल और क्रिमिनल में एक छोटा सा हम आपको पूछते हैं, कभी-कभी इंटरव्यू में भी आपसे पूछता है कि सिविल कोर्ट्स, ठीक है, आपने देखा होगा कहीं भी जाते होंगे, किसी भी डिस्ट्रिक्ट में जाते होंगे, वहाँ लिखा होता है सिविल कोर्ट्स, ठीक है, और दूसरा होता है वहीं सत्र न्यायालय, सेशंस कोर्ट, ठीक। तो सत्र और ये जो सिविल कोर्ट्स हैं, इन दोनों में क्या डिफरेंस है, इनको क्यों डिफर किया गया है? जजेस तो सेम बैठे होते हैं, लेकिन कभी वो सत्र न्यायाधीश हो जाते हैं और कभी वो सिविल जज हो जाते हैं, ठीक। तो ऐसे देखिए, मतलब डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट जज हो जाते हैं। तो अब ऐसा इसलिए है कि जब क्राइम होता है तो सोसाइटी में एक प्रिजम्पशन है इस चीज का कि क्राइम हमेशा नहीं होता है सोसाइटी में।